हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में मैं 21 जून 2020 को होने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें आप लोगों को बताऊंगी। हमारे शास्त्रों से लेकर मॉडर्न साइंस तक ने ये बात मानी है, ग्रहण के टाइम पर कुछ नेगेटिव एनर्जी, कुछ नेगेटिव ऊर्जा ऐसे निकलती हैं जो हमारे लिए हार्मफुल हो सकती हैं। अगर हमारे विद्वानों की मानी जाए तो ये सूर्य ग्रहण बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और इसके दुष्प्रभाव हमारी ज़िंदगी में देखे जा सकते हैं। वैसे तो ग्रहण के टाइम पर हर किसी को बोला जाता है कुछ ना कुछ सावधानी बरतने के लिए, कुछ ना कुछ प्रिकॉशन लेने के लिए, बट जो प्रेग्नेंट वुमन होती हैं उनके लिए और ज़्यादा प्रिकॉशन रखने का ये टाइम होता है और ज़्यादा सावधानियाँ बरतने का ये टाइम होता है। आगे की वीडियो मैंने कुछ कैटेगरीज में डिवाइड कर रखी है जिसमें मैं आपको बताऊंगी ग्रहण के टाइम पे या फिर ग्रहण से पहले या ग्रहण के बाद आपको किन-किन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। इसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ये सूर्य ग्रहण की टाइमिंग क्या होगी, कब ये ग्रहण पड़ेगा और कब से इसका सूतक स्टार्ट होगा। तो मैं आपको इसमें बता दूं ये ग्रहण पड़ने वाला है 21 जून 2020 को और इसकी टाइमिंग होगी जब ये स्टार्ट होगा वो टाइमिंग होगी 10:31 से ये स्टार्ट होगा, मॉर्निंग 10:31 से ये स्टार्ट होगा और आफ्टरनून 2:04 को ये ख़त्म होगा। दैट मीन्स ये दस इकतीस, सुबह दस इकतीस पर ये स्टार्ट होगा और दो चार पे ये ख़त्म होगा। इस पूरे ग्रहण की ड्यूरेशन थ्री आवर्स ट्वेंटी फाइव मिनट्स की होगी। और जैसा कि ये सूर्य ग्रहण है, सूर्य ग्रहण का सूतक हमेशा 12 घंटे पहले लगता है, चंद्र ग्रहण का सूतक हमेशा 9 घंटे पहले लगता है। तो ये जो आने वाला सूर्य ग्रहण है उसका सूतक लगेगा एक दिन पहले, रात में ये स्टार्ट होगा ट्वेंटियथ जून, 20 जून को रात को साढ़े दस बजे, दस पच्चीस से ये स्टार्ट हो जाएगा इसका सूतक। अब हम लोग बात करेंगे आपको जो भी जो प्रेग्नेंट वुमन है उनको सूतक से पहले क्या काम करने हैं, सूतक के टाइम पे क्या काम करने हैं, ग्रहण के टाइम पे क्या काम करने हैं और उसके बाद ग्रहण के बाद क्या-क्या आपको काम करने हैं, क्या-क्या सावधानियां आपको बरतनी हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आपको सूतक से पहले अ, क्या करना है। सो, आपको फ्रेंड्स क्या करना है, आपको खूब सारी तुलसी जी की लीव्स, जो आपका तुलसी का प्लांट होता है उसके खूब सारी पत्तियां आप अपने पास इकट्ठी करके रख लें। एक बात का हमेशा ध्यान रखें, ये काम आपको सूतक से पहले करना है। कभी भी सूतक के टाइम पे तुलसी जी की लीव्स नहीं तोड़ी जाती हैं, वो थोड़ा सा नेगेटिव माना जाता है हमारे शास्त्रों के अकॉर्डिंग। तो आप क्या करें, सूतक से पहले तुलसा जी की खूब सारी लीव्स अपने पास इकट्ठी करके रख लें। उसके बाद आप जो भी खाना, जो भी फूड आप कंज्यूम करने वाले हैं, जो भी खाना आप खाने वाले हैं सूतक के टाइम पर, उसमें ये सारी लीव्स आप ऐड कर दें। आपका खाना हो गया, आपका वाटर हो गया, मिल्क हो गया, जो भी चीज़ें आप कंज्यूम करने वाले हैं, जो भी चीज़ें आप खाने वाले हैं, उन सब में ये तुलसा जी की एक एक लीव आप ऐड कर दें। आप अपने रेफ्रिजरेटर में अगर कोई कोई चीज़ स्टोर करी हुई रखी हो, कर्ड हो गया, दही हो गया, तो उन सब चीज़ों में एक एक लीव आप तुलसा जी की डाल के रख दें। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जिस टाइम पे सूतक लग जाता है उस टाइम पे आप लोगों को क्या-क्या काम करने हैं। तो जैसे ही सूतक लग जाए सबसे पहले तो आपको अपने घर के टेंपल, आपके घर के मंदिर क्लोज़ कर देने हैं। जब सूतक लग जाता है उसके बाद से पूजा हम नहीं हमें करनी चाहिए, तो आप अपने घर के टेंपल लाइट्स वगैरह सब ऑफ कर दें। उसके बाद आप सूतक के टाइम पर, जैसे कि अब एक्सपेक्टिंग है, भूख लगती है, तो उस टाइम पे सूतक के टाइम पे अगर आपको जो भी खाना खाना है, जो भी वाटर इंटेक जो भी आपका रहेगा, वो वही वाला आप खाना खाएंगे जिसमें आपने तुलसा जी ऐड कर रखी है, जिसमें आपने तुलसा जी की लीव्स डाल रखी है, तो वही आप खाना कंज्यूम करें, वही आप पानी कंज्यूम करें। अगर आप चाय भी पीते हैं तो वही वही मिल्क उसमें ऐड करें जिसमें कि आपने तुलसा जी की लीव ऐड कर रखी है। तो ये सारी प्रिकॉशंस आपको उस टाइम पे लेनी है जिस टाइम पे आपका सूतक चल रहा होगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ग्रहण के टाइम पे क्या-क्या चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है, कौन-कौन सी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो सबसे पहला इसमें पॉइंट है, जब ग्रहण स्टार्ट हो जाता है उसके बाद से आपको खाना नहीं खाना है, वाटर नहीं पीना है, कुछ भी चीज़ आपको कंज्यूम नहीं करनी है अनलेस एंड अनटिल आप बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा हो रहा है कि अब भाई नहीं रह सकते, बहुत लंबे टाइम का ग्रहण है, तभी आप उस कुछ भी चीज़ कंज्यूम करें। वैसे कोशिश करें, ट्राई करें कि बिल्कुल भी आप ग्रहण के ड्यूरेशन में कुछ भी ना खाएं, कुछ भी ना पिएं। और बाई चांस अगर सिचुएशन ऐसी है कि आपको पीना पड़ रहा है, आपको खाना खाना पड़ रहा है, तो उसमें आप सिर्फ तुलसा जी जिसमें ऐड है वही आप खाना खाएं, वही आप वाटर पिएं। नेक्स्ट जो आपको ध्यान रखना है वो ये ध्यान रखना है, आपको कोई भी चीज़ इसमें कट नहीं करनी है। फॉर एग्जांपल आपको इसमें कोई वेजिटेबल कट नहीं करनी है, आपको इसमें कोई क्लोथ कट नहीं करना है, आपको नेल कटर का यूज़ नहीं करना है, आपको सिज़र का यूज़ नहीं करना है, आपको कोई भी नाइफ़ का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये चीज़ आप याद रखें कि आपको ग्रहण के ड्यूरेशन में कुछ भी चीज़ काटनी नहीं है, कट बिल्कुल भी नहीं करना है। तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो ये ध्यान रखनी है कि आपको ग्रहण के टाइम पे बिल्कुल भी सोना नहीं है। आप सोए ना, अगर आपको थोड़ा सा रेस्ट करने का मन कर रहा है आप बैठ के थोड़ा सा रेस्ट ले लें, आप सोफ़े पे बैठ सकते हैं, थोड़ा सा कमर टिका के बैठ सकते हैं जिससे आप थका हुआ ना फील करेंगे। सो जब मेरी प्रेगनेंसी थी उस टाइम पे ग्रहण बहुत लंबे टाइम का पड़ा था, I think मुझे एग्जैक्ट टाइम ड्यूरेशन याद नहीं है, बट वो शायद फाइव आवर्स समथिंग का चंद्र ग्रहण पड़ा था और रात को ड्यूरेशन जो होती है उस टाइम पे नींद बहुत आती है, बट वो मैंने पूरा टाइम सोफ़े की टेक लगा कर आराम से इस तरीके से बैठ के पूरा रात वो अपनी निकाली थी।
तो थोड़ा सा टायरिंग था बट हो गया। अगर थोड़ा हम सोचते हैं, हम अपने बारे में सोचते हैं, कुछ करने का सोचते हैं तो वो चीज़ें ईजी हो जाती हैं। हम अगर उसकी पॉजिटिविटी के बारे में सोचते हैं तो चीज़ें हमारे लिए ईजी हो जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट, आपको आटा नहीं लगाना है। नेक्स्ट पॉइंट, आपको खाना नहीं बनाना है। आप कोशिश करें इस ग्रहण के टाइम पे आप किचन में एंटर ही ना हो, वो बेस्ट होता है। जब आ, मेरी प्रेगनेंसी में टू टाइम ग्रहण पड़ा था तो मैंने पूरा कोशिश किया था मैं किचन में एंटर ही ना करूँ, तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो गया था। नेक्स्ट पॉइंट, आपको नहाना नहीं है इस ग्रहण के टाइम पर। नेक्स्ट पॉइंट, आपको पूजा नहीं करनी है। पूजा आपको टेंपल में जाके, मंदिर में जाके दिया बाती जो हम करते हैं वो आपको नहीं करना है। आप क्या करें, बहुत अच्छा होता है आप कोई भी मंत्र का जाप कर सकते हैं इस टाइम पे जब ये ग्रहण चल रहा होता है, वो बहुत पॉजिटिविटी लेकर आता है, हमें बहुत अच्छा फील होता है। बट आप ध्यान रखें कि आप मंदिर में बैठ के ये काम ना करें, आप अलग से बैठे आराम से योगा मैट डाल के बैठ सकते हैं। आप आराम से बैठ के कहीं और मंदिर से अलग हट के आप मंत्रों का जाप करें। अब जैसे सूर्य ग्रहण पड़ने वाला है तो सूर्य ग्रहण में आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर सकते हैं, आप हनुमान जी चालीसा का जाप कर सकते हैं, हनुमान जी के मंत्रों का जाप कर सकते हैं। उसके बाद आप सूर्य मंत्र का जाप कर सकते हैं, वो बहुत मतलब अच्छा आपको मन में बहुत पॉजिटिविटी लेकर आएगा, आपके मन को बहुत शांत करेगा उस टाइम पर। और आ, कभी चंद्र ग्रहण अगर आप पढ़ रहा हो तो चंद्र ग्रहण में आप शिवजी जी के मंत्रों का जाप करें। जैसे कि आपका ये चंद्रमा जो होता है वो शिवजी जी के माथे पे लगा हुआ होता है, तो उस टाइम पे अगर हम शिवजी जी का कोई भी जाप करते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हमारे लिए पॉजिटिविटी लेकर आता है। तो चंद्र ग्रहण के टाइम पे आप शंकर भगवान के मंत्रों का जाप करें। और सूर्य ग्रहण के टाइम पे आप सूर्य भगवान के मंत्रों का जाप कर सकते हैं। आप महामृत्युंजय, हालांकि वो भी शिव जी जी का ही होता है, बट आप उसका पाठ करें, आप हनुमान चालीसा पढ़ें, आप गर्व गीता का पाठ करें। गर्व गीता का पाठ बहुत अच्छा, बहुत इफेक्टिव माना गया है इस टाइम पर। या फिर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें, जो कि हमारा विष्णु भगवान का होता है, वासुदेवा कृष्ण जी का होता है। तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप कर सकते हैं, बहुत बहुत अच्छा लगेगा आपको, मन से बहुत ज़्यादा शांति मिलेगी। नेक्स्ट पॉइंट, ग्रहण के टाइम पे आप कोशिश करें बिल्कुल भी बाहर ना जाएं। आप कोशिश करें जो सन की रेज है, सनलाइट है, वो आपकी बॉडी के ऊपर ना पड़े। और अगर ऐसी कोई घर में विंडो है जहाँ से सनलाइट बहुत ज़्यादा घर में आती है, आप कोशिश करें मतलब कर्टेन उस पर हमेशा पड़ा रहे, कर्टेन से वो विंडो अच्छे से प्रॉपर से कवर हो। आप पूरा ट्राई करें कि सन रेज आपकी पूरी बॉडी पर किसी भी पोर्शन पे बेसिकली baby बम्प पे आप सनलाइट, सन की रेज बिल्कुल भी ना पड़े। नेक्स्ट पॉइंट, जब ग्रहण स्टार्ट होता है उस टाइम पर आप अपने baby बम्प पर, टमी पर गेरू अप्लाई कर लें। गेरू बहुत ज़्यादा शुद्ध माना जाता है, बहुत अच्छा माना जाता है, पवित्र माना जाता है और माना जाता है कि गेरू लगाने से या फिर गेरू के होने से कोई भी नेगेटिविटी का ट्रांसफ़र नहीं होता है, नेगेटिव एनर्जी का ट्रांसफ़र नहीं होता है। गेरू एक ईट, आपकी ब्रिक जो होती है उस कलर का एक सब्सटेंस हो, सब्सटेंस होता है और जो कि आपका जो भी पूजा शॉप होती है जहाँ से आप पूजा का सारा सामान खरीदते हैं वहाँ पर आपको ईजिली गेरू अवेलेबल हो जाएगा, गेरू आपको मिल जाएगा। अभी मैं आपको गेरू ये ये वाला गेरू ये मैंने अपनी प्रेगनेंसी में लगाया था, इसमें कलर प्रॉपर से अच्छे से आ नहीं रहा है। ये है आपका ईट कलर का ये गेरू है, ये पाउडर्ड फॉर्म में भी मिलता है या फिर अगर आपको इस तरीके के फॉर्म में मिल रहा है आप उसे अच्छे से पीस लें और वाटर ऐड करके अपने पूरे baby बम्प पे इसे अप्लाई कर लें। बाई चांस अगर आपका मन नहीं है baby बम्प पे अप्लाई करने का, तो अगर आप कोई भी, जैसे आप कोई कपड़े पहने, आप दुपट्टा डाले हुए हैं, तो उस दुपट्टे में आप इसको अच्छे से बांध सकते हैं और वो दुपट्टा पूरे ग्रहण के टाइम पे आप अपने पास रखें, इधर उधर कहीं भी ना छोड़ें। अगर ये गेरू ऑनलाइन अवेलेबल हुआ तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइड आपको कर दूँगी। नेक्स्ट, बाई चांस अगर गेरू आपके घर के आसपास अवेलेबल नहीं है, गेरू नहीं मिलता, इन दैट कंडीशन आप कोकोनट, नारियल हम जिसको कहते हैं, इसको अपने पास रखें पूरे ग्रहण के टाइम पर, जिस जितने देर तक ग्रहण चल रहा होता है। माना जाता है कि जो नारियल होता है वो सारी नेगेटिविटी को ऑब्जर्व कर लेता है, सारी नेगेटिव एनर्जी को अपने अंदर ले लेता है। उसके बाद जब ग्रहण ख़त्म हो जाए, जब चीज़ें सारी नॉर्मलाइज हो जाए, जो भी कहीं बहता पानी हो, जैसे कोई रिवर हो गई, वहाँ कहीं भी आसपास बहता पानी है, तो उसमें जाके आप इस नारियल को आप बहा सकते हैं। तो जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होगी तो वो सारी आप तक नहीं पहुँचेगी, वो इस ना, वो नारियल ऑब्जर्व कर लेगा, कोकोनट ऑब्जर्व कर लेगा और वो आपसे एकदम दूर रहेगी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको ग्रहण के टाइम पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है। आपको अपना ध्यान रखना है और आपको अपने होने वाले baby का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। और ग्रहण के टाइम पे मतलब आप इस चीज़ का ठान लें कि आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं करनी है। अब हम बात करते हैं ग्रहण के बाद आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है। तो इसमें आप जब ग्रहण आपका ख़त्म हो जाता है, सबसे पहले तो आप अपना जो भी वाटर है बाथरूम में, उसमें थोड़ा सा गंगा जल लें, गंगा जल आप डाल लें और उससे बाथिंग ले लें। बाथिंग लेना ग्रहण के बाद बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। और कोशिश करें पूरा, जैसे वुमन लेडीज़ों की आदत होती है कभी कभी हेयर वॉश हम करते हैं, कभी हेयर वॉश हम नहीं करते हैं तो इस टाइम पे कोशिश करें हेयर से लेकर पूरा पूरा बाथिंग लें आप, हेयर्स को छोड़े ना। आप कंप्लीट बाथिंग लें, उसके बाद सारे घर में घर में गंगा जल इस तरीके से स्प्रिंकल कर लें। कोशिश करें अगर घर में कोई और है तो आपकी हेल्प करने के लिए तो वो घर थोड़ा सा क्लीन कर दें। उसके बाद आप टेंपल में जो आपका मंदिर है, सब भगवान जी को गंगा जल थोड़ा थोड़ा स्प्रिंकल कर दें, गंगा जल भगवान जी के ऊपर छिड़क दें तो वो बहुत शुद्ध माना जाता है गंगा जल हमारे हिंदू धर्म में। तो आप अपने पूरे टेंपल में गंगा जल छिड़क दें और उसके बाद आप पूजा कर लें। और जो भी आपको खाना है, अब जो जो ग्रहण के बाद जितना भी आपको खाना खाना है तो आपको ध्यान रखना है, अब वो आपको फ्रेश बनाना है। ग्रहण से पहले का कुछ भी चीज़ आप कंज्यूम ना करें, कुछ भी चीज़ ना खाएं। वाटर है, वाटर आप दोबारा फिल करें, उसके बाद आप उस वाटर को कंज्यूम करें, वाटर आप अपना पी लें। आप फ्रेश खाना बनाएं, फ्रेश वाटर आप भरें और फ्रेश वाटर आप पिए। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। So that's all for this video. I hope कि uh, मैं इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे पाई हूँ, किस तरीके से आपको पूरे ग्रहण में अपना ध्यान रखना है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक ज़रूर करें और प्लीज़ मेरा वीडियो अगर किसी को नीड है, uh, किसी को जानना है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर फॉरवर्ड करिए। और मेरा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे रेड कलर का बटन है तो प्लीज़ उसे क्लिक करके सब्सक्राइब करिए मेरा चैनल और बेल आइकन हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें। So that's all for this video. Stay healthy, stay fit, अपना ध्यान रखिए, अपने होने वाले बच्चे का ध्यान रखिए, हैप्पी रहिए। Stay healthy, stay fit, have a great day. Thank you for watching.